बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Hour में। मेरा नाम है शुभेंदु पांडे। पीछे आपने तस्वीर देखी naveen ul haq की और साथ में उनके gurbaz जी हैं। कहानी बताएंगे कि दोनों की तस्वीर लगाने के पीछे की वजह क्या है, लेकिन naveen ul haq का नाम जिस तरीके से लगातार सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, कल आपने देखा होगा कि आरसीबी का मुकाबला था, लेकिन जिस तरीके से सोशल मीडिया पर ट्रेंड हो गए naveen ul haq, उसके पीछे की वजह आप सभी जानते हैं कि जब लखनऊ और फिर वहां पर आरसीबी का मुकाबला था, चिन्नास्वामी से लड़ाई शुरू होती है, क्राउड और गौतम गंभीर के बीच की लड़ाई, उसके बाद जब इकाना में मैच होता है फिर वहां पर महा मुकाबला शुरू हो जाता है। दोनों खेमे की तरफ से आपने आपने देखा मैच के बाद एक तरीके से जंग का माहौल बन गया था। नवीन और, और विराट के बीच वहां पर थोड़ी बहुत कहासुनी हुई थी, जिसके बाद ये बातें और आगे बढ़ती गई। जहां पर हमने देखा कि लखनऊ का जब मुकाबला हो रहा था तो वहां पर विराट कोहली ने इंस्टाग्राम पर कुछ स्टोरी लगाई, जिसके बाद अगर आपने देखा होगा कि जब आरसीबी का मुकाबला था और वहां पर विराट कोहली आउट हो जाते हैं, उसके बाद नवीन ने भी कुछ आम खाते हुए वहां पर अपना स्टोरीज लगाई थी, जिसके बाद लोग ने लगातार उनको ट्रोल करना भी शुरू कर दिया था। तो फिर से एक बार नवीन फिर से कल के मुकाबले में जो वहां पर मुकाबला खेला जाएगा KKR के खिलाफ, वहां पर आप लोगों के सामने होंगे और फिर वहां पर बात कर लीजिए gurbaz की भी बात करेंगे, क्योंकि अब उस मुकाबले पर अगर जाएं तो वहां पर KKR के लिहाज से तो अभी भी अगर टूर्नामेंट में बना रहना है तो उस मुकाबले को थोड़े बड़े अंतर से जीतना जरूर है, लेकिन लखनऊ के लिहाज से अगर देखें तो मुकाबला इनके लिहाज से अगर जीत कर ये नंबर टू पर पहुंच सकते हैं और हारने के बाद दिक्कतें वहां पर खड़ी हो जाएंगी लखनऊ के प्लेऑफ के लिए, क्योंकि वहां पर अगर लखनऊ मुकाबला हारती है, चेन्नई अपना मुकाबला वहां पर अगर जीत जाती है तो फिर मुश्किल लखनऊ के लिए बढ़ेगा, क्योंकि मुंबई जीतकर सोलह पे पहुंच जाएगी, फिर मुंबई वहां पर चेन्नई वहां पर लखनऊ बाहर होने के चांसेस रहेंगे। लेकिन अब आते हैं स्टोरी पर कि आखिर इन दोनों की तस्वीर एक साथ लगाने के पीछे की वजह क्या है। उसके पीछे दरअसल मुकाबला खेला जाएगा वहां पर ईडन में, सामने होंगे gurbaz और नवीन होंगे, लेकिन उससे पहले जो gurbaz से जब बात कही गई, gurbaz से कुछ सवाल पूछे गए, नवीन को लेकर जब सवाल पूछे गए तो उन्होंने जो बातें कही, उन्होंने बोला कि देखिए gurbaz उनके साथी है, दोनों अफगानिस्तान से खेलते हैं और साथ ही लगातार उन्होंने बड़ी तारीफ भी की, बड़े स्मार्ट गेंदबाज हैं, लगातार नेट में मुझे आउट भी करते हैं, लेकिन यहां पर मेरी पूरी उम्मीद है कि मैं यहां उनकी पिटाई करने वाला हूं, मैं उनके गेंदों पर बड़े-बड़े शॉट लगाने वाला हूं, ये कहना है gurbaz का। क्योंकि उन्होंने बोला कि नेट में वो मुझे आउट कर देते थे, उसके बाद वो मुझे चिढ़ाया करते थे, लेकिन उसका बदला लेने का सही समय यही ipl और यहां पर उनके गेंदों पर बड़े-बड़े शॉट लगाने वाले हैं, ये कहना है gurbaz का। अब देखते हैं कि मुकाबले में क्या होगा नवीन, क्योंकि अगर आप देखा जाए तो अभी तक इस ipl में नवीन ने गेंदबाजी बड़ी अच्छी की है। पिछले मुकाबले में उन्नीसवां ओवर उनका महंगा हो गया था, लेकिन उसके बावजूद अगर बात कर ली जाए तो अब तक का इस ipl में जो NAVEEN का सफर है शानदार है, विकेटें भी ली और साथ ही इकोनॉमी भी उनकी जबरदस्त रही है। उम्मीद करेंगे कि वहां पर जबरदस्त गेंदबाजी करें, क्योंकि लखनऊ के लिए हर हाल में जीतना जरूरी है। और ये जो लड़ाई है, क्योंकि उस दिन भी अगर NAVEEN जब NAVEEN भी वहां पर सामने होंगे तो फिर से एक बार लोग वहां पर जिस तरीके से NAVEEN के खिलाफ सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं, शायद एक बार फिर से वो नज़ारा भी देखने को मिले। तो ये सारी चीज़ें होंगी, लेकिन ये जो बैंटर होगा gurbaz का NAVEEN का, अपने आप में देखने लायक होगा। तो उम्मीद करेंगे जबरदस्त फाइट देखने को मिले। और बाकी Sports Hour पर आपको लगातार खबरें मिल रही हैं, आप हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। अगर आपने अभी तक हमें फॉलो नहीं किया है फेसबुक पर तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिए। अगर आपने अभी तक यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। कितने मिनट का था?